हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आज हम जानेंगे कि आप अपने एंड्रॉयड टीवी या स्मार्ट टीवी में इंटरनेट कैसे चला सकते हो, उसमें इंटरनेट एक्सेस कैसे कर सकते हो। आइए जानते हैं। देखिए, इसके लिए आपका टीवी स्मार्ट टीवी या एंड्रॉयड टीवी होना चाहिए और उसमें आपका नेट कनेक्ट होना चाहिए। कई टीवी में नेट कनेक्ट नहीं होता है, सिर्फ वो एलसीडी या एलईडी होती है, पर वो नेट कनेक्ट करने लायक नहीं होता है। तो उसमें अगर आपको यूट्यूब वगैरह दिखता है या आपको उसमें सेटिंग्स दिखती है, यानी कि आप उसमें नेट चला सकते हो। अब यहाँ पे आप इसके ये वाले डैशबोर्ड पे आ जाइए। अगर आपको ऐसा डैशबोर्ड नहीं मिलता है तो थोड़ा बहुत चेंज मिलेगा। अगर इस डैशबोर्ड पे आप नहीं आ पा रहे हो तो आपको क्या करना है, शायद आप इसके एवी वाले ऑप्शन यानी कि कुछ ऐसे ऑप्शन पे होगे। अब यहाँ पे आपको रिमोट पे ध्यान देना है अपने। आपको आपके रिमोट पे ये वाला बटन दिखाई देगा जो कि एकदम यूनिक बटन होगा। यहाँ देखिए, इसको ओपन करिए, टच करिए या इसके बट इसको अपने टीवी के सामने प्रेस करिए। अब यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपके में थोड़ा अलग आ रहा होगा, मेरे में अलग आ रहा है, सब टीवी में अलग-अलग आता है। देखिए, आपको यहाँ पे चार पांच बटन मिलेंगे, ये ऊपर करने वाला, ये नीचे करने वाला, ये साइड में और ये साइड में, ये ओके करने वाला। इस बटन की मदद से आप मेन्यू चेंज कर सकते हो, दूसरे ऑप्शन पे जंप कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको ढूंढना है नेटवर्क। सब टीवी में होता है नेटवर्क, आप साइड करके चेक करें। देखिए यहाँ पे भी वहाँ नेटवर्क दे रखा है। इधर की तरफ आते हैं, देखिए यहाँ पे वहाँ नेटवर्क दे रखा है। और नेट चलाने के दो तरीके होते हैं। अगर आपका टीवी एकदम ही स्मार्ट है या एंड्रॉयड टीवी है तो उसमें आप ईथरनेट से चला सकते हो नेट। देखिए यहाँ पे ये वाला जो पोर्ट होता है टीवी में, इसमें आप डायरेक्ट अपना नेट का तार चला सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। पर अगर आपके घर में नेट नहीं लगा है, आप अपने फ़ोन से कनेक्ट करना चाहते हो तो आपको फिर भी नेटवर्क में आना पड़ेगा। नेटवर्क में आओगे, ओके करोगे, यहाँ पे ये आ जाएगा। देखिए यहाँ पे वायरलेस दिखा रहा है, यानी वाईफाई बना हुआ है। इसमें आइए, ढूंढिए इसको, ये वाला पेज आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में जाना है, फ़ोन के हॉटस्पॉट को चालू करें तो यहाँ पे हॉटस्पॉट में जाइए, अपने फ़ोन के हॉटस्पॉट की सेटिंग में जाइए। तो मैं सेटिंग में जाता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे हॉटस्पॉट आ चुका है, इसे ओपन करता हूँ। हॉटस्पॉट में जाता हूँ, हॉटस्पॉट सेटिंग में जाता हूँ। सिक्योरिटी मिलेगा आपको, सिक्योरिटी पे जाके आप नन वाले ऑप्शन पे टच कर दीजिएगा। तो यहाँ पे नन वाले ऑप्शन पे टच करिएगा, ध्यान रखिएगा, टच कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये एक बार में ही कनेक्ट हो जाएगा। राइट वाले ऑप्शन पे टच करिए, थोड़ा सा वेट करिए, अपने हॉटस्पॉट को फिर से चालू करिए। मैं चालू करता हूँ और फ़ोन को रख देता हूँ। अब आपको आपके टीवी में आपका जो मोबाइल है उसका हॉटस्पॉट दिखाई दे जाएगा। ये रहा मेरा हॉटस्पॉट, मेरा फ़ोन एम आई का है तो एम आई दिखा रहा है।
इस पे आइए। अगर आपने हॉटस्पॉट पे पासवर्ड लगा रखा है तो पासवर्ड मांगेगा, तो मैंने आपको सिखाया है पासवर्ड कैसे हटाना है, तो पासवर्ड हटा दीजिए। ओके करिए, यहाँ पे सेव्ड दिखाएगा, कनेक्टेड दिखाएगा और हमारा यहाँ पे नेट चल जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, हमारा नेट एक्सेस हो चुका है। ऊपर की तरफ वाईफाई का आइकन आ चुका है। मैं यहाँ पे गूगल चलाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिए ब्राउज़र आ चुका है और ओपन करते हैं हम इसको यहाँ से, और ओपन करने के बाद हमारा जो पेज है वो गूगल का ओपन हो जाएगा। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करिएगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा।